चुनावी दूरा आज 3 जनसभाओं को संबोधित करने वाले हैं आपको वदादे की सबसे पहले बेनेश्वर धाम बांसवाडा में चुनावी सभा करने वाले हैं दोपहर मांडल भिलवाडा में CM के सभा होगी और फिर चार बजे अंता बारा में जनसभा को संबोधित करेंगे सीम गहलोत सीम गहलोत का भी तूफानी चुनावी दोरा लगातार जारी है अपने पार्टी के पक्ष में माहौल बनाते हुए जनता से वोट की अपील लगातार कर रहे हैं और इसी बीच आज तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे सीम गहलोत सीम गहलोत का तूफानी चुनावी दोरा लगातार जारी है सबसे पहले बेनेश्वर धाम बांसवाडा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे दोपहर को मांडल भिलवाडा में भी CM की सभा होने वाली है फिर चार बजे अन्ता बारा में जनसभा को सम्भोधित करेंगे CM अशोग घैलोत तो कुल मिलाकर आज तीन जनसभाई करने वाले हैं राजिस्तान के मुख्य मंतरी अशोग घैलोत समर्थकों और कारेकरताओं में लाजमी सी बात है उच्साह का माहौल है सुनना चाहते हैं अशोग घैलोत को और इसलिए तैयारियों के भी पुक्ता इंतिजाम किये गए है सी अमशोग घैलोत का तूफानी चुनावी दौरा लगातार जारी है कई जनसभाई लगातार आए दिन कर रहे है लोगसब चुनाओं के बद्दे नजर अब जनसभाऊं का दौर भी लगातार जारी है आपको बताते कि दो चर्णों में चुनाव होगा 29 अप्रेल और 6 मई को चुनाव होगा राजिस्थान में और इसी के मद्दे नजर अपने पार्टी के पक्ष में माहौल बनाते हुए सभी दिगज अपनी 80 चोटी का जोड लगाते नजर आ रहे है और इसी बीच सीम अशोग घ्यलोत आज कुल मिलाकर तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे सबसे पहले बेनेश्वर धाम बासवाड़ा में चुनावी सभा होगी दोपेर को मांडल भेलवाड़ा में भी सीम की सभा होने वाली है और फिर चार बजे अन्ता बारा में जनसभाओं को संबोधित करते नजर आएंगे राजस्तान के मुखे मंत्रिय अशोग घ्यलोत तूफानी चुनावी दौरा लगातार जारी है दुआधार प्रचार करते दिख रहे है सेम घ्यलोत का तूफानी चुनावी दौरा आपको बता रहे है जहाँ पर दुपहर को मांडल भेलवाड़ा में जनसभाओं होने वाली है सीम की सीम अशोग घ्यलोत का तूफानी चुनावी दौरा लगातार जारी है कई दिनों से हम देख रहे हैं लगातार ताबर तोड रेलिया कर रहे हैं मुखे मंत्रिय अशोग घ्यलोत और इसी बीच आज एक नहीं दो नहीं तीन तीन जनसभाओं को संबोधत करते नज़र आएंगे मुखे मंत्रिय अशोग घ्यलोत